सलाम, नमस्कार, सत श्री अकाल दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे सही सलामत होंगे। दोस्तों आज मैं कुछ जरूरी खबर आपके बीच शेयर करने वाला हूं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को खबर अच्छी मिलेगी। दोस्तों शुरुआत करते हैं पहली खबर से। पहली खबर दोस्तों है कि जो हमारे भाई लोग उम्रा करना चाहते हैं, जाना हज के लिए जो जाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए दोस्तों आखिरी जो डेट होता है पंजीकरण करने का, रजिस्ट्रेशन करवाने का, वो आ चुका है। 28 फरवरी आखिरी डेट है। अगर 28 फरवरी के बीच में अगर आप लोग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर दे रहे हैं तो आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा होगा, आप लोगों को मौका मिल सकता है उम्र और हज करने के लिए। और दोस्तों अगर आप लोग 28 तारीख से बात करते हैं तो आप लोगों को कोई फ़ायदा नहीं होगा। और उसमें सऊदी हुकूमत ने यह, यह भी ऐलान किया हुआ है कि जो मुस्लिम भाई लोग पहली बार अगर आ रहे हैं हज करने तो उन लोगों के लिए ख़ास जो सुविधाएं होती हैं वो ख़ास सुविधाएं दी जाएंगी। और अगर वो लोग रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो उन लोगों को प्रीफर अधिक किया जाएगा उनको उम्र कराने के लिए और हज के लिए उनका नंबर पहले आने का चांसेस है। तो दोस्तों देर किस बात का, आप लोग जाइए और तुरंत उसको रजिस्ट्रेशन फॉर्म को सबमिट करिए, फॉर्म भरिए और अपना रजिस्ट्रेशन करवा के हज के लिए जाइए अच्छा से। तो दोस्तों ये मैं आपको दूसरी खबर बताऊँ। दूसरी खबर दोस्तों ये है कि दोस्तों ये इंडिया में उत्तर प्रदेश ज़िला बहराइच का रहने वाला बंदा, तो उसको उसका क्या हुआ कि एक बंदे जो शादीशुदा फैमिली है उसकी, वो आदमी अरब देश में आके काम कर रहा था। तो उसने क्या किया, अभी 10 महीने उसके हुए थे, तो 10 महीने के बाद ही वो अपनी बीवी को तलाक दे दिया है, फ़ोन पे तलाक दे दिया। उसने भी सो ये भी नहीं ध्यान दिया कि हमारे आ, मैंने उससे शादी किया, मैंने उसकी सभी कस्में खाई हैं। तो दोस्तों यह बहुत ही गलत बात है। और उस खबर खबरों के मुताबिक उस इंसान का पहले भी 2 शादी हो चुका था और ये तीसरी शादी किया था बंदा, उसके बाद भी 10 महीने बाद ही उसने तलाक दे दिया। उसके फैमिली वाले भी अच्छे नहीं हैं, ये बहराइच का मामला है। तो इसमें पुलिस ने संज्ञान लिया है और उस युवती ने जाके पुलिस में अपना कंप्लेन दर्ज कराया और उसके खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई होगी वो आगे चलेगी अगर यह बंदा जाता है इंडिया में तो। दोस्तों अगली खबर यह है कि सऊदी अरब में आने वाली फ़्लाइट इंडिया से कालीकती जो एयरपोर्ट है वहाँ से फ़्लाइट आ रही थी जिद्दा के लिए। तो कलकत्ती एयरपोर्ट से उसका क्या हुआ, emergency landing उसका जब लैंडिंग हो रहा था तो उसमें क्या है, जो उसका पिछला हिस्सा होता है जहाज़ का, उसमें वो पीछे वो ज़मीन में टच कर गया, तो जिससे बड़ा बड़ा दुर्घटना होते होते बच गया, बाल वाल बच गए हैं। उसमें दोस्तों 182 पैसेंजर सवार थे, खलबली मच गई वहाँ पे। तो गनीमत है कि सभी पैसेंजर, सभी यात्री सुरक्षित हैं और ये बहुत ही अच्छी बात है। तो मैं आपको अगली खबर बताऊँ। अगली खबर दोस्तों ये है कि अगर आप लोग किसी एजेंट के माध्यम से आप लोग आना चाहते हैं अरब देश में, तो आप लोग विशेष प्रकार से इस बात को ध्यान दीजिए कि वह एजेंट कैसा है। हो रहा हो क्या रहा है कि जो बंदा 2 साल 3 साल अरब देशों में चाहे कोई भी कंट्री हो, Dubai, Qatar, Bahrain, Oman, Kuwait, Bahrain, कहीं भी, सऊदी, कहीं भी बंदा अगर दो से तीन साल अगर रुक जा रहा है तो वो बंदा क्या है, वो बंदा अपने आप को एजेंट समझ रहा है। तो वीज़ा किसी माध्यम से वीज़ा लेके वो अपने बंदों को बुला रहा है और जो बंदे ऐसे हैं, जो नादान बंदे हैं, जो वो लोग आकर फंस जाते हैं, जिनकी समस्याएं होती हैं और बाद में वो लोग आकर यहाँ पर रोते हैं। तो दोस्तों आप लोग ऐसी गलती बिल्कुल ना करें। आप लोग मुंबई, दिल्ली, बड़े बड़े सिटियों में जाइए, शहरों में जाइए, वहाँ पे दोस्तों अच्छे अच्छे ऑफिस हैं जो अच्छा काम कराते हैं लोग। तो वहाँ से जाके आप लोग अच्छा से उसका जो रिक्वायरमेंट आता है उसको जाके अप्लाई करिए आप लोग और वहाँ पे जाके अपना जाके इंटरव्यू दीजिए। और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छा कंपनी में सिलेक्शन होगा और आप लोगों को अच्छा पैकेज सैलरी मिलेगी। आप लोग ये फालतू जो एजेंट वगैरह जो चंद पैसों के लिए ये इधर का उधर काम करते हैं दोस्तों, उन लोगों के बीच में मत पड़िए, क्योंकि ये आधा तीसरी आधा तीसरी बात बोलते हैं सब, पूरी बात बताते नहीं हैं सब, और आप लोग यहाँ पे आकर फंस जाते हैं, बाद में आप लोगों को समस्या होती है। तो दोस्तों एक कुछ ज़रूरी खबर था तो मैंने सोचा कि आपके बीच में शेयर करूँ। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को खबर पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आप लोग मेरा वीडियो फेसबुक, इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो उसको फॉलो ज़रूर कर लें और अगर अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर दीजिए और ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिए, ताकि मेरा हर एक आने वाला नया वीडियो मिलेगा सबसे पहले आपको। दोस्तों खाली भाषा में कोई भी सवाल हो आप मुझसे पूछना चाहते हैं, कोई भी समस्या हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा आपके हर एक सवाल का जवाब देने के लिए। दोस्तों मिलते हैं बहुत जल्द एक नई खबर पे, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।